पहले तो आपको बहुत बधाई, आपकी पार्टी को चार राज्यों में आपने जीत हासिल की है और इस तरह की जीत जो पहले कभी देखी नहीं गई, खास करके उत्तर प्रदेश में, जहां कहा जा रहा था कि पहले 2017 में जब BJP जीती तो इतिहास रचा और 2022 में तो शायद कोई चांस ही नहीं है, विपक्ष बहुत स्ट्रांग है। ये चार राज्यों की जो जीत है BJP की, ये क्या संदेश देती है?
देखिए, सबसे पहली बात तो यह है कि भारत की राजनीति में हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने राजनीति की संस्कृति और राजनीति का कल्चर, इसमें मूलचूल परिवर्तन करने में वो सक्षम रहे और उनके नेतृत्व में राजनीतिक संस्कृति बदल गई। पहले जो राजनीति होती थी वो होती थी वोट बैंक पॉलिटिक्स। पहले जो राजनीति होती थी वो होती थी जातिवाद के आधार पर, वो होती थी परिवारवाद के आधार पर, वो होती थी इलाकावाद के आधार पर, संप्रदायवाद के आधार पर। ये एक राजनीति का चलन था। इस चलन को चैलेंज करते हुए, टक्कर लेते हुए विकासवाद की राजनीति, राष्ट्रवाद की राजनीति, इंक्लूसिव राजनीति, सबको साथ लेकर के चलने वाली राजनीति, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, इसको इसको लेकर के चलने वाली राजनीति और उसके साथ साथ समाज का दलित, पीड़ित, शोषित, वंचित, हमारी महिलाएं, हमारे युवा, इनका सशक्तिकरण करते हुए पॉलिटिक्स को एक नया आयाम उन्होंने दिया। और उसका नाविका जी असर ये पड़ा कि कुल मिलाकर के ये जो एक कहते हैं लीक पर चलने वाली पॉलिटिक्स थी, डिवाइड एंड रूल, उसको चैलेंज करते हुए इंक्लूसिव पॉलिटिक्स को आगे बढ़ाया। और इससे आप एक शब्द से हमेशा वाकिफ रहे, वो थी एंटी इनकम्बेंसी। अब नया शब्द का प्रचलन हुआ, वो हुई प्रो इनकम्बेंसी, यानी जो इनकम्बेंट है उसके प्रति लोगों का लगाव होना और उसको सशक्त करने के लिए, उसको मजबूती करने के लिए पीपल का रिस्पॉन्ड करना। आप देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में जितनी भी स्कीम्स चली और उस स्कीम्स को की को और इन्हेंसमेंट स्टेट गवर्नमेंट्स ने किया और इम्प्लीमेंट किया और उसको लेटर और स्पिरिट में इम्प्लीमेंट किया। उसका नतीजा ये हुआ कि जातिवाद छोड़कर, क्षेत्रवाद छोड़कर, परिवारवाद छोड़ करके लोगों ने तय किया कि हमारा विकास करने वाला कौन है, यानी विकासवाद। तो एक बहुत बड़ा लाभार्थी वर्ग जिसको जिसका सशक्तिकरण हुआ, जिसका एम्पावरमेंट हुआ, उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को समर्थन दिया। तो इसलिए मोदी जी की नीतियां, मोदी जी पर विश्वास, मोदी जी के द्वारा एम्पावरमेंट के लिए जो नीडी था उस तक पहुंचना और उसको इम्प्लीमेंट करने में सभी सरकारों का, प्रदेश की सरकारों का यूज, उसको इम्प्लीमेंट करने में काम करना, और साथ ही साथ पार्टी ने भी पूरी ताकत के साथ उसको लास्ट माइल डिलीवरी में अपने आप को जोड़ा। So all this has resulted under the dynamic leadership of Prime Minister Modi that we find that a new definition has come up, which is known as pro-incumbency, and that is why in all these states we have repeated with a, uh, fairly good uh, support of the voters and the electors.
Nadda ji, मैं पूछना चाहती हूँ, आपने कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, और इसमें कहीं दो राय नहीं है कि जिस तरह की उनकी पर्सनालिटी है, लीडरशिप है, जिस तरह का उनका सपोर्ट बेस है, उसकी वजह से आप चुनाव जीतते हैं। और क्योंकि आप भाजपा के अध्यक्ष हैं, मैं पूछना चाहती हूँ एंड uh, लोग जानना चाहेंगे कि ये जो विक्ट्रीज हैं, ये जो जीत आपने हासिल की हैं, कितनी डिपेंडेंट है सिर्फ एक आदमी जो नरेंद्र मोदी है उनकी छवि पर, और कितना इसमें पार्टी की कंट्रीब्यूशन है।
देखिए, पहली बात तो ये है कि इसमें कोई दो राय नहीं है नाविका जी कि as a leader he has proved himself a towering leader, not only in the country but also in the world. और वह भारतीय जनता पार्टी के वैचारिक पृष्ठभूमि पर भी उन्होंने जिस तरीके से विचार का तीखापन लाया, जो शार्पनेस उन्होंने लाई, जो जो जिसको बोलते हैं कि एक नई दिशा देते हुए उसको और अच्छे तरीके से उसका प्रकटीकरण किया, उसको सब लोगों ने फॉलो किया। तो हम ये कहेंगे कि नेतृत्व मोदी जी का, he led the country and the states from the front, but the party and the state leaders followed it in letter and spirit. तो उन्होंने उसको नीचे उतारने में स्टेट गवर्नमेंट्स ने काम किया। लेकिन हाँ, ये सारी चीजों की रचयिता अगर आप बोलेंगे तो वो नरेंद्र मोदी जी हैं। इसलिए उनके नेतृत्व में और उनके उन्होंने जिस तरीके से डिफाइन किया, रीडिफाइन किया पॉलिटिक्स को, उसको पार्टी ने बहुत सहजता के साथ और एक ओबीडियंट सोल्जर के तरीके से it has been implemented at the grass root level. Party का जहां तक सवाल है, प्रधानमंत्री जी का जो इंक्लूसिव डेवलपमेंट का स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग है, उसमें वो पार्टी को हमेशा कॉन्फिडेंस में लेकर और उसको समावेश करके, एक प्रधानमंत्री जो देश के हेल्म ऑफ अफेयर्स में हो, वो पार्टी में इतनी रुचि लेता हो, ऐसा मैंने नहीं देखा। लेकिन Modi ji is an exception to it. और उन्होंने पार्टी को भी कैसे फंक्शन करना चाहिए, पार्टी को भी उसको कैसे इन्वॉल्व करना चाहिए, अभी आपसे मैं शेयर करना चाहता हूं कि हम अब सात तारीख से लेकर के बीस तारीख तक सामाजिक न्याय पखवाड़ा मना रहे हैं।
तो what is seventh? Seventh is a World Health Day. So what we are doing, Ayushman Bharat, whether it's functioning in the best possible manner or not. What we are doing, we are trying to see that Jan Aushadhi, whether it's functioning or not. Vaccination centers, whether it's functioning or not. उसी तरीके से प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना, the whole cadre PDS system में हमारे गरीब को मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, मोदी जी के द्वारा दिया गया अनाज 80 करोड़ की जनता तक पहुंच रहा है कि नहीं पहुंच रहा है, इसको हम कर रहे हैं। Pradhan Mantri Awas Yojana dedicated a day. Now we are all visiting the houses of Pradhan Mantri Awas Yojana. We are trying to see how many beneficiaries have to take the benefit and how many are taking. So it is his vision that we are implementing, and his vision is that party should, and the perfect coordination should be there between the party and the and the government. तो उसमें से निकल क्या रहा है? उसमें से निकल ये रहा है कि सरकार की नीतियों को एक सिपाही की तरह पार्टी उसको लेटर और स्पिरिट में लास्ट माइल डिलीवरी में काम कर रहा है, और उसके साथ साथ पार्टी का भी संस्कार डेवलप हो रहा है। You see your commitment, your working style. अब सेवा ही संगठन, कोरोना में उन्होंने हमको कहा कि आप लोगों को, पार्टी को इसमें एक्टिवेट होना चाहिए। जो हमने प्रोग्राम रचा उसकी माइन्यूट डिटेल्स में प्राइम मिनिस्टर गए। ही सजेस्टेड फ्री मास्क वाला काम करो, पैकेट्स पहुंचाओ। Up to the tune of 50 crore हम लोगों ने ये तीन महीने तक हम लोगों ने राशन पहुंचाया, मेडिसिन पहुंचाई, सब कुछ। Rest all of the political parties were in isolation. They were, they had gone quarantine. They were never nowhere to be seen. They were only seen on Twitters. They were only seen on uh, video conferencing. Bharatiya Janata Party के लाखों कार्यकर्ता उसका में आए। Now what happened कि सेवा ही संगठन, यानी party is not only for political activity, party has got a social responsibility also to shoulder. उसमें कोई राजनीति नहीं कर रहे थे हम, लेकिन पार्टी पर हुआ क्या, during lockdown the whole party was in full swing as far as the seva part was concerned. And we developed a, a sanskar of seva in, in times of crisis. Now what happens, every party worker says, wherever there is some, some type of uh, uh, calamity takes place, our party workers without going for a command. तो मोदी जी ने हमारे संस्कारों को पार्टी में भी बदला है और दिशा दी है। और मैं आपको सच बताऊं, मैं इतना अपने आप को प्रिविलेज समझता हूं, मैं अपने आप को खुशनसीब समझता हूं कि उनका डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट पार्टी की दृष्टि से और हमको हर समय में नर्चर करना, बताना, डायरेक्शन देना, सुझाव देना, इसको इम्प्लीमेंट करने के लिए करना, कि हम इंथ्यूज्ड होते हैं और हम ही नहीं होते हैं, लाखों करोड़ों कार्यकर्ता होते हैं।
तो फिर।